चेहरे की डेड़ स्कीन को हटा कर इंस्टेंट नेच्रल गलो देती है कौफी फेसियल जाने एक छोटी से पाउज को इस्तमाल करने का सही तरीका दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि स्कीन केर रूटिन फोलो करने के बाद भी आपकी स्कीन रोनप होने लगती है आप अपने चेहरे का निखार वापस लाने के लिए कई क्रीम ट्राय करते हैं लेकिन फिर भी आपके चेहरे पर पहले जैसा गलो नहीं दिखता है अगर आपको भी ऐसी परिसानी है तो आज हम आपको एक जबरदस नेच्रल फेसियल बता रहे हैं काफी फेसियल आपकी कई इसकीन प्रोब्लेम को एक बार में काफी हद तक ठीक कर सकता है दोस्तो काफी में कलोरोजेनिक एसीट पाया जाता है जो वजन घटाने के प्रोसेस को एस्पीट देता है यह सरीन में गुलुकोज बनाने को धिमा कर देता है अगर डायबेटीज के रोगी बिना सुगर एट किये बलेक काफी पीते हैं तो उन्हें बलड में मौजूद गुलुकोज का स्थर कम करने में मदद मिलती है दोस्तों यह जानते हैं कोफी फिस्यल कैसे करें दोस्तों इसके लिए आप एक कटोरी में एक चमज कोफी पॉडर ले अब थोड़ा सा चावल काटा मिलाए चावल काटा आप मार्केट से खरीद सकती है अब चाहे तो चावल को पीश कर भी उस काटा बना सकती है अब इसमें दो चम्मच कच्चा दूद, एक चम्मच नेमू का रस और एक चम्मच सहद मिलाए इन सारी सामगरियां को अच्छे से मिलाकर चेहरे और गरदन पर एस्क्रब करें करीब 10 मिनड़ तक चेहरे के फ्रेस पॉइंट पर एस्क्रब करते हुए मसाज करें अब साधे पाने से चेहरे को दो ले, आप बच्ची हुई सामगरी का इस्तमाल फेस पैक की तरह भी कर सकती है बच्ची हुई सामगरी को चेहरे पर फेस पैक की तरह लगाए और सुखने के बाद पाने से धो ले हफते में चार देन ये पैक लगाने से आपका चेहरा बिलकुल खिल उठेगा दोस्तो कॉफी में एंटी एजिंग प्रोपर्टी होती है जो उम्र से पहले चेहरे पर जुर्या बलेक पेज जैसी समस्याव को दूर करती है साथ ही इसमें बिलेचिंग प्रोपर्टी भी होती है जो चेहरे की डेड़ स्कीन को हटा कर इससे गलोइंग बनाती है तो दोस्तों ये जनकारे आपको पसंद आएध वीडियो को जदर दसेर करें वीडियो को लाइक करें साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ